हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं itch Gaurd Cream के बारे में। जी हाँ, itch Gaurd Cream इस्तेमाल की जाती है जब आपको दाद हो जाता है, खाज हो जाता है, खुजली होती है, यानी कि आपके अंडर आर्म में, थाइज के एरिया में जब आपको दाद खाज खुजली होगी उस समय इसको उपयोग में लाया जाता है और इसका असर भी देखने को मिलता है। तो आज हम देखेंगे itch Gaurd Cream के अंदर क्या मेन कंटेंट मिला होगा, क्या इसका यूजेस है, क्या काम करने का सही तरीका यानी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, क्या साइड इफेक्ट, क्या प्रिकॉशन और लगाने का सही तरीका, मतलब इस क्रीम की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। चलिए स्टार्ट कर देते हैं डियर। Itch Gaurd Cream के अंदर जो मेन हमारा कंटेंट मिला होगा वो हमारा टोटल दो कंटेंट होगा। जी हाँ, बेंजिल अल्कोहल होगा और टर्बिनाफाइन हाइड्रोक्लोराइड मिला हुआ होता है। जो कंपनी इसे बनाती है वो है Reckitt Benckiser India private limited और इसे कूल और ड्राई प्लेस पे स्टोर किया जाता है, सनलाइट से अवे स्टोर किया जाता है। एक ट्यूब यानी 12 ग्राम क्रीम की कीमत लगभग चौरासी से नब्बे के आसपास मानी जाती है। बात करेंगे यूजेस की। जी हाँ, मेनली आपका ये फंगल इन्फेक्शन, स्किन पे जो फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, दाद हो जाता है फंगस के कारण, जो भी अंडर आर्म्स वगैरह में इन्फेक्शन होगा उसको ट्रीट करेगा। साथ ही साथ ये जो फंगस है उनके ग्रोथ को रोक देगा, जिससे हमारा जोक इच यानी कि जो खुजली वगैरह हो रही थी, जो हमारे थाइस पे, अंडर आर्म पे इस प्रकार की खुजली वगैरह हो रही थी, उसको भी ट्रीट करता है। साथ ही साथ आपके जो टोज वगैरह में, आपके जो उंगलियों में फंगस इन्फेक्शन होता है उसको भी ठीक करने का काम करता है। बात करेंगे डियर काम करने का तरीका, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। देखिए, जो टर्बिनाफिन हाइड्रोक्लोराइड है वो एक तरह से जो फंगस का सेल मेम्ब्रेन होगा उसमें होल्स कर देगा। जब उसमें होल कर देगा तो फंगस का जो कंटेंट है लीक आउट हो जाएगा, यानी कि फंगस अल्टीमेटली किल हो जाएगा। अंततः आपका जो इन्फेक्शन है, दांत खात खुजली है, वो भी ठीक हो जाएगा। बात करेंगे बेंजिल अल्कोहल की, तो बेंजिल अल्कोहल एक तरह से पेडिकुलिसाइड क्लास की मेडिसिन है, जो कि हमारे स्मॉल इंसेक्ट जो होते हैं स्किन से चिपक जाते हैं उसको ट्रीट करती है, उससे राहत दिलाती है, यानी कि जो फंगस इन्फेक्शन स्किन पे होगा उसको भी ट्रीट कर देगा। बात करेंगे डियर इसके यूज के डायरेक्शन की, तो मेनली जहां पे आपका अफेक्टेड एरिया है उस पे एक थिन लेयर क्रीम की लगाएं, एक बार या दिन में दो बार लगा सकते हैं। साथ ही साथ इस जो दांत खात खुजली को दूर करना है तो एक से दो हफ्ते तक आप कंटिन्यू लगाएंगे तो आपका जो असर है बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। पूछेंगे डियर कि भैया प्रिकॉशन क्या है, तो मेनली ये एक्सटर्नल यूज के लिए होता है, चिल्ड्रन के रिस्क से इसको दूर रखना होगा और यूज करने से पहले इसका लेबल केयरफुली जरूर रीड करें। साथ ही साथ जहां पे अफेक्टेड एरिया है उसको पहले क्या करें, क्लीन करें, साफ करें, ड्राई करें, उसके बाद अप्लाई करने के बाद अपने भी हाथों को अच्छे से जरूर धुलें। फिर पूछेंगे यहाँ पे साइड इफेक्ट। जी हाँ, बर्निंग सेंसेशन हो सकता है जहां आप लगा रहे हो, स्किन पे रेडनेस हो सकती है, ये कुछ कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। सो डियर स्टूडेंट, ये थी आपका itch Gaurd Cream की जानकारी। जी हाँ, शरीर में दाद खाद खुजली जब होता है उसको ट्रीट करने के लिए ये क्रीम दी जाती है और इसका असर भी देखने को मिलता है। इस मेडिसिन की जानकारी कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला टैबलेट किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और मेडिसिन की जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक डली हुई है, उसको भी जरूर विजिट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much, all the very best.